वाइरल टेस्ट आपके साथ वो बेरी हावाथ हम तो जिसके चलते बड़ी तबाही होगी दावा ये भी है कि भूकम की ये भविश्वानी नासा ने की है क्या दिल्ली एंसियार में आने वाला है बड़ा भूकम क्या दिल्ली एंसियार को हिला देगा ये भूकम नासा ने कर दी दिल्ली एंसियार में भूकम की भविश्वानी ये खबर आपको डराने के लिए बलकि सावधान करने के लिए दिल्ली एंसियार में भूकम का सवाल यूही नहीं उठ रहा है दरसल सोशल मीडिया पर इन दिनों दिल्ली एंसियार में बड़े भूकम की आहट की खबरें वाइरल हो रही है वाटसेप ग्रूप्स में इस तरह के मैसेज तेजी से सर्कुलेट हो रहे है इस वाइरल मैसेज में दावा किया जा रहा है कि अगले एक महीने के भीतर दिल्ली एंसियार में इतना बड़ा भूकम पाने वाला है जिससे बड़े पैमाने पर नुकसान हो सकता पहले हम आपको दिखाते हैं कि इस वाइरल मैसेज में क्या लिखा है वाइरल खबर के मुताबिक दिल्ली NCR में 9.1 या 9.2 तिवरता का भीशन भूकम पाने वाला है दावा किया गया है कि ये भूकम अगले 7 अप्रेल से 15 अप्रेल के बीच आ सकता है दावा ये भी किया गया है कि इस भूकम का केंद्रे गुरुग्राम होगा वाइरल खबर में दावा किया जा रहा है कि ये दिल्ली NCR में अब तक का सबसे बड़ा भूकम्प होगा दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि इस भूकम्प का असर जम्मू कश्मीर, पंजाब, हर्याना, राजस्थान, पंजाब से लेकर तमिल नाडू तक होगा इस वाइरल मेसेज में खबर का स्रोत नासा की वेबसाइट www.nasaalert.com को बताया गया ये खबर हमारे लिए बहुत एहन थी, क्योंकि 2015 में हमने नेपाल में आये भूकम्प की तबाही देखी थी, वहां 8.1 तीवरता का भूकम पाया थी लेकिन यहां तो दावा किया जा रहा है उससे भी बड़े भूकम का, यानि और भी बड़ी तबाही, हमने इस खबर का वाइरल टेस्ट किया हमने तेजपूर के सेस्मोलोजी डिपार्टमेंट के वैग्यानिकों से बात चित, वह उसे पूछा कि क्या वाकई दिल्ली एंसियार में इतना भायानक भूकम पाने वाला है भूगर्ब वैग्यानिकों ने तो एक सिरे से इस बात को खारिच कर दिया, कि ऐसा कोई भूकम दिल्ली एंसियार में आने वाला है वैग्यानिकों का कहना है कि अभी कोई ऐसी तकनीक नहीं आई है जिससे भूकम की भविश्यवानी की जा सकते हैं वैग्यानिक लगातार इसकी खोज में लगे हुआ है वैग्यानिकों ने तो इस बात पर भी हैरानी जताई कि भूकम की भविश्यवानी नासा की वेबसाइट ने की है सच तो यह है कि नासा की www.nasaalert.com नाम से कोई वेबसाइट ही नहीं है नासा की असली वेबसाइट है https www.nasa.gov एक बात और नासा का काम अंत्रिक्ष में अनुसंधान करना है नाकी भूकम की भविश्यवानी करना है यह भी आप देख रहे हैं सोशल मीडिया में नासा का नाम लिया जाता है और इस तरह नासा के नाम लेकर के सोशल मीडिया में बहुत ऐसे वाइरल होना मैसेज जो है सवाविक है लेकिन इससे हम कभी इस तरह चीजों को जो है हम उस तरह से ना ले जिसे के हमें नासा का नाम लेकर के इस तरह मैसेज को वाइरल करना मुझे लगता है ये कुछ लोग जो है इसमें लगे हुए है हमारी अब तक की पर्ताल में दो बाते पानी की तरह साफ हो गई कि ना तो दिल्ली NCR में कोई बड़ा भुकम पाने वाला है और ना ही नासा इस तरह की कोई भविश्यमानी करता ये जो मेसेज है ये वाइरल किया जा रहा है इसमें सचाई नहीं है क्योंकि नासा एजनसी नहीं है अर्थक्वेक के लिए क्योंकि इस पेस एजनसी है अमेरिकन इस पेस एजनसी है जिसका अर्थक्वेक पे काम नहीं है तो फिर चैन की नेंज सोई है, बिलकुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं, दिल्ली NCR में बड़े भुकम की भविश्यमानी वाला मैसेज किसी की दिमागी खुराफात है, इसमें कोई सच्चाई नहीं, इस परताल की पूरा होने के बाद हमारे वारल टेस्ट में भुकम की भ उतरपरेश के सबसे एहम मेरट के सांसद गुमशुदा हो गए हैं, यह हम नहीं कह रहे हैं, मेरट और हापुर की जनता के बीच ऐसे मेसेज और तस्वीरे वाइरल हो रही हैं, जिनमें कहा जा रहा है कि सांसद मोहदे गुमशुदा हैं, और उन्हें जो डून कर लाएगा वो अच्छा खासा इनाम पाएगा, तो क्या वागई गुम हो गए हैं मेरट के सांसद, चलिए हम भी उन्हें तलाशते हैं अपने सांसद की तलाश में हैं मेरट वाले जो हमारे सांसद मोहदे जी हैं, यह तो बात सही है कि जब से एलेक्शन हुआ है, यह उन्हें ना पहले अपने कभी फोटो दिखाई और ना बात में कभी उन्हें विकास के लिए या कभी किसी काम के लिए आये हो श्याए सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन मेरट के तमाम लोगों का यही मानना है कि उनके क्षेत्र के सांसद राजेंदर अगरवाल लापता हो गए जी हाँ, सोशल मीडिया पर इस तरह की खबर वाइरल हो रही वाटसअब गरूप, फेस्बूप और दूसरे सोशल मीडिया पर मेरट हापुर के सांसद राजेंदर अगरवाल की ऐसी ही तस्वीरे वाइरल हो रही उन्हें धूट कर लाने वालों को इनाम देने का अईलान किया जा रहा है सांसद राजेंदर अगरवाल की तस्वीरों पर टिपड़ी लिखकर लोग वाटसअब ग्रूपों में डाल रहे है राजेंदर अगरवाल पिछले दो बार से मेरट हापुर लोगसभा सीट के सांसद है यानि सांसद रहतें उन्हें करीब 10 साल हो गये है लेकिन मेरट में उनके कामकाच से और संतुष्ट लोगों ने उनके खिलाफ ये मोहिम चलानी शुरू कर दी है हमने मेरट के सांसद के गायब होने की इस वाइरल खबर की परताल की हमारी पर्ताल में उन लोगों का पता तो नहीं चला जिन्हों ने ये तस्वीरे वाइरल की है लेकिन हमने उनकी कॉलोनी के पास उनके पड़ोसियों और गाट से बातचीत की उनसे पूछा कि क्या वाकई सांसत महोदे गायब हो गए है जरा सुरिए जवाब हमने दस साल पहले सांसत जी को देखा था उसके बाद नहीं लिखा विकास के नाम पर आप लोग खुछ सहर में लिकल जाओ आपको खुद दिख जाएगा कि सहर में कितना विकास हुआ है हमने अपनी ये पर्ताल आगे बढ़ाई शेहर के लोगों से बात चीत की हमारी पर्ताल में पता चला कि स्थानिय लोग अपने सांसत से थोड़े नाराज हैं क्योंकि वो शेत्र में समय नहीं देते और तो और खुद बीजेपी कारेकरताओं में भी इस बात का हुस्सा है कि सांसत राजेंदर अगरवाल ना ही राके में देखाई देते हैं और ना ही मेरट के विकासकारियों में रूची लेते हैं हमारी इस परताल में ये बात साफ हो गई कि मेरट के सांसद राजेंदर अगरबाल के कामकाच से वहां की जनता में तमाम लोग खुश नहीं है एक दो लोग मेरट के विकास के कारियों से संतुश्ट नहीं है दूसरे लोगों का कहना है कि उनके सांसद अपने खुशेतर में उतना वक्त नहीं देते जितना वक्त उन्हें देना चाहिए तो हमारे वाइरल टेस्ट में मेरट के लोगों की शिकायतों की बात तो सही पाई गई लेकिन इस वाइरल खबर का दूसरा पहलू ये है कि सांसद कहीं गायब नहीं हुए है उन्हें गुमशुदा वताकर खोजने वालों को इनाम घोशित करने की वाइरल तस्वीर बस उन्हें सचेत करने के लिए है उमीद यही की जानी चाहिए कि सांसद राजेंदर अगरवाल अपने खशेतर के जनता की शिकायतें जरूर दूर करेंगे उस्मान चौधरी मेरट आज तक नवजोत सिंग सिद्धू पहले बीजेपी और प्रधानमिंती नरेंद मोधी की शान में कसीदे गड़ते थे लेकिन अब सोन्या गांधी और मनमोहन सिंग का गुरगान कर रहे हैं जो डायलोग कभी उन्होंने मोधी के लिमा रहा था वही अब डायलोग वो मनमोहन सिंग के लिमा रहे हैं आज तक ने सिद्धू की एक गुलाटी पहली बार दिखाई थी उसके बाद उनका रंग बदलने वाला ये विडियो पूरे देश भर में वाइरल हो गया नरेंदर भाई के जनम दिवस पे यहां आना सिद्धू के लिए ऐसे ही है जैसे कोई मिटी का धेला गुलाबों की क्यारी में आ गया जैसे कोई तिनका बहता बहता नर्मदा माई में किसी शिवलिंग के उपर टिक जाए वैसा सिद्धू आज नरेंदर भाई के जनम दिन पे यहां आके महसूस कर रहा है जैसे नर्मदा माई में बहता हुआ कोई तिनका किसी शिवलिंग के उपर टिक जाए तो क्या महस्وس करेगा वैसे जी सिद्धू यहां तम्हारे महाकुम में आके महस्وس कर रहा है मोनी बाबा मॉबाइल साइलेंट पर करना हो तो मनमौन चन्राबे ने नहीं किया वो B.J.P के शोरशराबे ने नहीं किया और परधान मंतरी सरदार है ये तो मैं नहीं जानता पर असरदार नहीं है आप सरदार भी है और असरदार भी है मेरी एक ही लालसा है के मरने से पहले लाल के लेके ऊपर जंडा भारत का भारत के जंडा पाटी वाले फैराते दिरें अपने पूर वजों का आशीरवाद अपने सर्थ पे लेके कहता हूँ कि जब तक मेरी धमनियों में लहु है राहुल भाई को लाल किला पे जंडा चड़वाए बिना नहीं मानेंगा मैं प्रंकरते हैं आजादी की शाम नहीं होने देंगे वीरों की समाधियों को बरناम नहीं होने देंगे जब तक तंन में गरम लहु की एक बूंद भी बाकी है भारत माता का आचल निलाम नहीं होने देंगे निलाम नहीं होने देगे गौरफ पूर्ण बिताया हुआ एक घंटा कीर्ती रहत युगों से कहीं बेतर है फुलबुला चाहे एक पल क्यों न जीए गरिया में सबसे उंचा हो के जीता ये मेरे लिए दुनिया में सबसे उंचा पल था पात ख़तम खटा है होगा जो आदमी यहां पर आके नरेंदर भाई मोदी के साथ आप सब जैसे लोगों को आके चंद शब्द कह सके उसकी किसमत अच्छी होगी इसलिए नव्योज सिंग सिद्धू फिर से शीष जुकाता है जुकता है आपके पास जुकते वो हैं जिन में जान होती है अकरना त तो मुर्दों की पहचान होती है यह कॉंग्रस वालों की पहचान है कि जम के लूटेंगे जम के लूटेंगे यारो और तुम विरोद करोगे तो डट के कूटेंगे डट के कूटेंगे बोलो यह है के नहीं वाइरल टेस्ट में एक बात फिर आप सभी का स्वागत है गर्मी का मौसम आ गया है जाहिर सी बात है कि आप जब अपनी कार में बैठेंगे तो AC चलाएंगे अगर आपके पास कार है तो ये खबर आपके लिए है जी हाँ, इन दिनों एक खबर वाइरल हो रही है जिसमें कार में AC चलाने पर कैंसर जैसी बीमारी का डर दिखाया जा रहा है इस खबर का सच जाना आपके लिए बेहत ज़रूरी है गर्मी ने दस तक दे दी है और ये लोगों की आदत में शुमार है कि जैसे कार में बैठते हैं सबसे पहले AC का बटन दबाते, AC स्टार्ट करते और गर्मी में कूल कूल सफर करना चाहते तो अब कार में AC चलाने से पहले हो जाएं होश्यार, क्योंकि एक खबर ऐसी वाइरल हो रही है जिस से देखकर आपको कार में लगे AC से खौफ होने लगेगा अगर आप कार में AC चलाते हैं तो साफधान कार में AC चलाना जानलेवा हो सकता है कार में AC चलाने से कैंसर हो सकता है कार में बैठते ही AC चलाने की घलती मत करना तो अगर आपकी कार में AC है तो साफधान हो जाई क्योंकि आप कैंसर के शिकार हो सकते हैं वाइरल खबर के मताबिक एक रिसर्च में ये बात सामने आई है कि उन लोगों में कैंसर का खत्रा सबसे ज़ादा होता है जो देर तक शीशा बंद खड़ी कार में बैठते ही एसी चालू कर लेते हैं अब अपना जहन दोडाई आप जब भी कार में जाकर बैठते हैं या उसे स्टार्ट कर रहे होते हैं तब गर्म प्लास्टिक जैसी हलकी सी गंध मैसूस करते हैं या आपने कभी सोचा है कि ये गंध आखिर किस चीश की है और कहां से आती है तो आज हम इस खबर का वाइरल टेस्ट करेंगे तो परताल हमारी शुरू होती है अक्सर ऐसा देखा जाता है कि गर्मियों में जब हम अपनी गारियों को कहीं पाक करते हैं तो गारी के अंदर बहुत सारी हीट खटा हो जाती है और जब हम गारी में अपने बैठते हैं तो एक तब से वो हीट हमें महसूस होती है और साथ ही एक अजीब सी स्मेल भी रहती है और जैसे ही हम गाड़ी का AC on करते हैं तो वो तुरंथी गाड़ी में बैठते के साथ AC की वज़र से वो हीट जो है वो कुछ अजीब सा आपने आप में मिक्स्चर लेकर स्मेल लेकर हमारे अंदर इन्हेल होती है इस गैस को कहा जाता है बेंजीन एक रिसर्च में निकल कर आया है कि ये बेंजीन गैस है जो की डैश बोड है प्लास्टिक मिटेरियल है हमारी गाड़ीों से जो की निकलते हैं उस वक्त और ये हानिकारक होते हैं कैंसर के कारण होते हैं आज हम इसी पर रिसर्च करेंगे जैसे हम इसी ओन करते हैं ये अनुमान और रिसर्च में सामने आया है कि एसी में से ये जो हवा है वो हमारे अंदर चली जाती है और कैंसर कारण होती है लेकिन ये सोशल मीडिया का वाइरल मेसेज है जिसकी परताल आज हम करेंगे और जानकारों से बात करेंगे और जानेगे किसका सच क्या है कि क्या वाकई में बेंजीन गैस इतनी खातरनाक होती है इसका सच जानने के लिए हमने दिल्ली की जाने माने अस्पताल गंगाराम का रुख किया और आज तक की टीम गंगा राम अस्पताल के कैंसर विशिशक्गे डॉक्टरों से मिली सबसे पहले हमारा सवाल बेंजीन गैस को लेकर था तो सुनिए क्या कहते हैं गंगा राम अस्पताल के डॉक्टर जो लोग बेंजीन से एक्सपोज होते हैं उनमें cancers बनने के chances जादा होते हैं, खास तोर पे जो की blood cancers जिनमें की acute leukemias, lymphomas और खास तोर पे इवन बच्चों में childhood cancers का भी incidence जादा पाया गया है तो सुना आपने, बेंजीन गैस कितनी घातक है? जी हाँ, डॉक्टर साफ साफ कह रहे हैं कि बेंजीन गैस से blood cancer हो सकता है, गर्बवती महिलाओं में इसके प्रभाव से गर्बपात भी हो सकता है, यानि कार में एसी चलाने से क्या वाकई cancer हो सकता है, अब वारिल खबर में जो कहा जा रहा है उसे भी सुनी सामाननी तोर पर किसी भी बंद स्थान पर बेंजीन गैस का मानक स्थर 50 मिली ग्राम प्रती वर्ग पीठ है, वहीं बंद जगह पर पार की गई किसी बंद शीशे वाली कार में बेंजीन की मातरा का स्थर 400 से 800 मिली ग्राम तक होता है, जो की मानक स्थर से 8 गुना जादा है जो कि मानक स्तर से कम से कम 40 गुना अधिक है ऐसे में शीशे बंद की गई कार में एक दम से जाकर बैठना वहां अत्यधिक मात्रा में मौझूद जहरीली बेंजीन गैस को सांस के माध्यम से अपने शरीर मिलेकर कैंसर और अन्य बिमारियों को आमंत्रण देना है डॉक्टरों ने हमें बताया कि अभी तक इसका पक्का प्रूफ नहीं मिला है कि कार में एसी चलाने से बेंजीन की कितनी मात्रा निकलती है तो इस तरह से वाइरल टेस्ट में ये तो साबित हो गया कि बेंजीन गैस कैंसर कारक होती है लेकिन कार की एसी से कैंसर होता है ये अभी और रिसर्च का विश है इनसानों को गुदगुदी लगती है कई जानवरों को भी गुदगुदी लगती है लेकिन अगर हम आप से कहें कि पेड को भी गुदगुदी लगती है तो शायद आप नहीं मानेंगे जिहां यूपी के लखीमपुर में एक पेड की खबर इन दिनों सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है जिसमें दावा ये किया जा रहा है कि इस पेड़ को लगती है गुदगुदी इस दावे में कितना दम है आईए पर रखते हैं गुदगुदी करने पर खिल खिला कर हसता है ये पे इंसानों की तरह ठाहा के मारता है ये पेड़ हस्ते पेड़ का वाइरल टेस्ट और से देखिए ये वीडियो एक शक्स पेड़ के तने को सहला रहा है तो बार-बार वो कैमरे की तरफ भी देख रहा है अब उसका दावा सुनिए जो सबसे ज़ादा चौकाने वाला है और से सुनिएगा पेड़ में भी जान टाइप का है इसको जो है कि नहीं सहलाने से इसमें भी कमपन सुरू होता है गुदगुदी टाइप का फॉरेस्ट गार्ड अजय सिंग की माने तो ये पेड जिसे वो थोड़ी देर पहले सहला रहे थे इंसानों की तरह हसता है गुदगुदाने पर अपनी हसी रोक नहीं पाता ठाहा के मारता है और शायद यही वजह है कि ये खबर सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रही है इस पेड के वीडियो जम कर शेर किये जा रहे है लाफिंग ट्री के नाम से ये पेड मशूर हो रहा है लियाज़ा हमने इस खबर का वाइरल टेस्ट करने की ठाने बैराईच के कतरनिया घाट वाइल लाइफ शेतर में आने वाले क्रास लेंड में चार पेड ऐसे हैं जो दिखने पर तो आम पेड जैसे हैं लेकिन ये इनसानों जैसा बरताओ करते हैं कहते हैं कि इन्हें सहलाओ तो ये हसते हैं इन्हीं गुदगुदी होती है और इनमें कमपन साफ देखी जा सकती है डावा किया जाता है किस पेड को गुदगुदी करने पर इसकी टेहनिया हिलने लगती है स्थानिय लोगों ने इसे गुदगुदी पेड का नाम दिया है तो इस पेड़ को देखने के लिए दूर दूर से सहलानी आते हैं आज तक समवादा था राम बरन चौधरी भी इस गुदगुदी पेड़ कार रहस से जानने पहुँचे लेकिन पतज़र होने के चलते इसके पत्ते ज़र चुके थे ऐसे में क्या इस गुदगुदी पेड़ का सच बाहरापा था हमने कोशिश की तो जो दिखाई पड़ा वो वाकी चुकाने वाला था जैसे ही इस पेड़ को सहलाने लगे तो पत्तियां न होने पर भी पेड़ की टेहनिया थोड़ी हिलती हुई नजर आए तो क्या ये पेड़ वाकई हस रहा है या फिर हवा से पेड़ की टेहनिया हिलती हुई दिखी सवाल अब भी बरकरार थे और इन सवालों के जवाब जानना उतना ही जरूरी यहाजा हमने इस बाबत रिसर्च की तो पता चला कि उत्तरा खंड के काला डूंगी जंगल में एक ऐसा ही पेड़ है जिसे हाथ लगाते ही उसे गुदगुदी शुरू हो जाती है इस पेड़ के तने में अगर उंगलिया रगडी जाएं तो इसकी शाखाएं हिलने लगती हैं इसका वास्तोविक नाम रेंडिया डुमिटोरम है अब इन पेड़ों को हाथ लगाने पर इन्हें गुदगुदी क्यों होती है इस पर कई शोद किये जा रहे हैं वेड़ ज्यानिक भी जानना चाहते हैं कि इसके पीछे वो कौन सी वज़य है क्या वाकई पेड़ इनसानों की तरह हसते भी हैं लेहाजा हमारे वाइरल टेस्ट में ये खबर फेल हुई क्योंकि इस पेड़ के हसने के कोई प्रत्यक्ष प्रमान हमें नहीं मिले यह तो नदी का पानी थंडा होता है क्योंकि वो लगातार बहता रहता है शीतलता नदी के जल का गुण है लेकिन हम आपको आज एक ऐसी नदी की वाइरल खबर दिखाने जा रहे हैं जिसमें उसका पानी हमीशा खौलता रहता है इतना खौलता रहता है कि उसमें आप चाई भी बना सकते हैं, खाना पका सकते हैं, खौलते पानी वाली नदी का सच चलिए जानते हैं एक बड़ी पुरानी कहावत है जो आपने जरूर सुनी होगी, आग का दरिया है और डूप के जाना है लेकिन आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं खौलता दरिया, जिसमें कोई डूप जाए तो जिन्दा नहीं बचता जी हम, आपने नदी तो बहुत देखी होंगी, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी नदी दिखाने जा रहे हैं, जिसका पानी उबलता रहता है और ये उबलता दरिया खुब वाइरल हो रहा है आखिर क्या है इस खौलती नदी की हकीकत आज हम वाइरल टिस्ट में इसी की परताल करेंगे आखिर क्यों खौल रही है ये नदी क्या इस नदी के नीचे भी आग का दरिया है या फिर किसी चमतकार से ये नदी उबल रही है हम आपको बता दें कि दुनिया की ये अनोखी नदी जिसमें 2400 घंटे पानी उबलता रहता है और साल के 365 दिन पानी खौलता हुआ मिलता है सोशल मीडिया पर वाइरल हुए इस वीडियो में दावा किया गया कि ये नदी आग के दरिया के उपर है लेगने इसकी सच्छा ही क्या है हम आपको बताएं तो हमारी परता अब शुरू होती है खबरों और इंटरनेट को खंगालने के बाद जो तमाम जानकारी हमें मिली उसे पता चलता है कि उबलते पानी की नदी दक्षिन अमेरिका के अमेजन बेसिन में है इसको बॉइलिंग रिवर के नाम से भी जाना चाता है इस अनोखी नदी की खोज आंद्रेज रूजो ने साल 2011 में की थी इस उबलते हुए पानी की नदी की लंबाई 6.4 किलोमीटर है बॉइलिंग रिवर के चड़ाई 82 फीट और गहराई 20 फीट है अमेजन बेसिन में ये नदी जंगल के बीच बहती है इसका पानी 200 डिग्री फारेंहाइट पर उबलता रहता है ये तापमान इतना है कि अंडे और चावल असानी से उबाल सकता है का जाता है कि अगर कोई जीव इस नदी में गिर जाए तो वो जिन्दा नहीं पच्चता थंड के मौसम में भी इस नदी का पानी इतना ही गर्म रहता है बॉइलिंग रिवर के असपास उसके गर्म पानी की भाप उरती रहती है इस भाप की वज़ा से कई बार इलाके में द्रिश्चता यानी विजिबिलिटी काफी कम हो जाती इस वज़ा से इलाके से अंजान लोगों के हादसे का शिकार बनने का खत्रा भी अधिक रहता है अलाकि पानी और गुद्रत के इस गजब नजारे को देखने के लिए लोग यहां आते रहते हैं कुछ भी हो लेकिन इसके बावजूद बॉयलिंग रिवर की इस खासियत और गुद्रत के अनोखे नजारे को देखने के लिए लोगों के मन में उत्सुता बनी रहती और वो बड़ी संख्या में यहां आते हैं नदी का पानी क्यों उबलता है इसकी सठीक जानकारी तो नहीं मिल पए लेकिन हमारी पर्ताल में ये जरूर साबित हो गया कि वाइरल वीडियो बिलकुल सही है यानी ये खबर वाइरल टेस्ट में पास दो वाइरल टेस्ट में अभी के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हमारे साथ देखते रहे आज तक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले